कि जब कैल्शियम की कमी हमारे बॉडी में होती है तो हमारी बॉडी कैल्शियम को मांगता है। मांगने का मतलब समझ रहे हो, हमारी उस चीज़ की इच्छा होती है। जब भी हमारे शरीर में जिस चीज़ को खाने की इच्छा जागृत होती है, इसका मतलब है उसके अंदर जो चीज़ें हैं हो सकता है वो हमारी बॉडी में कम हो जाए। साइंटिफिक डेलिब्रेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जो बच्चे, जो पेरेंट्स इस परेशानी से जूझ रहे हैं, उन सभी तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पहुंचाने की कोशिश करें। जिन बच्चों को मिट्टी खाने की आदत होती है, जिन बच्चों को चौक खाने की आदत होती है, या वो ऐसी कोई भी अनडाइजेस्टेबल चीज़ खाने की कोशिश करते हैं, प्रयास करते हैं, तो उन सभी को क्या लेना चाहिए और उन सभी के लिए कौन सी मेडिसिन हमें खाना चाहिए। तो मेडिसिन बहुत कम पैसे में आपको मिल जाएगी और बच्चों को अगर कैल्शियम की कमी की वजह से ये दिक्कतें होती हैं तो आपको ये मेडिसिन से आप पूरी तरीके से अपने बच्चों को ठीक कर सकते हैं और उनकी आदत को ठीक कर सकते हैं, उसकी आदत को आप भुला सकते हैं। जब भी बच्चे मिट्टी खाते हैं या चौक या कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारे शरीर के लिए हार्मफुल हो सकती है, बाहर की चीज़ खाने की कोशिश करते हैं, तो हो सकता है उन्हें खून की कमी हो या हो सकता है उन्हें कैल्शियम की कमी हो। तो बेसिकली ये कैल्शियम की कमी की वजह से होता है। जब भी बच्चों को कैल्शियम की कमी होती है या आयरन की कमी होती है तब ऐसी दिक्कतें होती हैं और इसे हम बोलते हैं हमारी लैंग्वेज में पिका। कई जगह इसे पाइका भी बोला जाता है, राइट। तो पिका एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें बच्चे या बड़े ऐसी चीजें खाने की कोशिश करते हैं जो अनडाइजेस्टेबल होती हैं, हमारे शरीर के लिए कोई फायदा नहीं करती हैं और वो हमारे बॉडी को हार्म कर सकती हैं, हमारे शरीर को वो हार्म कर सकती है, हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल होती है। तो ऐसे पेरेंट्स जिनके बच्चे मिट्टी खाते हैं या चौक खाते हैं या वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं अपने बच्चों से, काफ़ी सारी वो दवाई करा चुके हैं, कैल्शियम की सिरप भी ले ली, कई सारी दवाइयाँ भी ले ली, लेकिन उनके बच्चों को मिट्टी खाने की आदत जो है नहीं गई है। तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा पूरा और इसमें समझिएगा कि किस तरीके से हम बच्चों की इस आदत को छुटा सकते हैं। मेरे पास आज एक मेडिसिन है जिसका नाम है बायो कॉम्बिनेशन 21 नंबर। ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसके अंदर कैल्शियम यानी कि कैलकेरिया फॉस और फेरम फॉस मेडिसिन मिलाई गई है। कैलकेरिया फॉस इसमें थ्री एक्स में मिलाई गई है और फेरम फॉस भी इसके अंदर थ्री एक्स में मिलाई गई है। जिनके बच्चे कैल्शियम की कमी से या आयरन की कमी से ये मिट्टी खाने की आदत उनको पड़ गई है या मिट्टी खाते हैं, तो उन बच्चों को ये टैबलेट, दो टैबलेट दिन में तीन बार, सुबह, दोपहर एंड शाम को दो दो टैबलेट्स वो दें। उनके बच्चों की जो मिट्टी खाने की आदत है वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी, उनको दोबारा से कभी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर उनको कैल्शियम की कमी रहती है मान लीजिए कि अगर उन बच्चों को हमने ये दवाई दी अभी दो महीने पहले और उनको फिर से रिपीट अगर कैल्शियम की कमी हो जाती है तो हो सकता है वो फिर से खाना स्टार्ट करते हैं। बेसिकली ऐसा होता नहीं है, क्योंकि जब कैल्शियम की कमी हमारे बॉडी में होती है तो हमारी बॉडी कैल्शियम को मांगता है। मांगने का मतलब समझ रहे हो, हमारी उस चीज की इच्छा होती है। जब भी हमारे शरीर में जिस चीज को खाने की इच्छा जागृत होती है, इसका मतलब है उसके अंदर जो चीजें हैं हो सकता है वो हमारी बॉडी में कम हो जाए। अब वो एक बात अलग है कि आपको नई-नई रेसिपीज चाहिए या नई-नई चीजें खाने के लिए चाहिए, वो एक बात अलग है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। बच्चों को, जिनको मिट्टी खाने की आदत है, जो बच्चे मिट्टी खाते हैं, पेंसिल्स या चौक या जो दीवारें कुरेद कुरेद कर खाते हैं, उन सभी के लिए आज ये मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं। और मेडिसिन का नाम मैं आपको फिर से बताने की कोशिश करता हूँ, वायो कॉम्बिनेशन 21 नंबर आपको ये मिल जाएगी। टीथिंग ट्रबल्स के नाम से भी आपको मिल जाता है। होम्योपैथी का मेडिसिन है, 95 रुपये का आपको मिल जाएगा। कहीं भी ऑनलाइन किसी भी शॉप, किसी भी ऑनलाइन साइट से आप खरीद सकते हैं या आपके आसपास कोई होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर हो वहां से आप ले सकते हैं। इसके साथ में जिन बच्चों को दांत निकलते हैं, दांत निकलते समय बच्चे बहुत ज़्यादा इरिटेबल होते हैं, बच्चों को भूख नहीं लगती, बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं, बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है, और ये तब होता है जब बच्चे के दांत निकल रहे होते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में भी इस मेडिसिन का हम उपयोग कर सकते हैं। सीधा मतलब ये है कि जिन बच्चों के दांत निकलते हैं तो दांत निकलने की जो प्रोसेस होती है उसमें भी हेल्प करता है, कैल्शियम की पूर्ति भी करता है, खून की कमी है उससे भी पूर्ति करता है। इसके साथ में जो बच्चे कमजोर होते हैं, जिनको भूख नहीं लगती, उनकी भूख भी बढ़ाता है। जो बच्चे कमजोर हैं उनकी बॉडी को बिल्डअप करता है। जिनका डाइजेशन कमजोर होता है, कम होता है, उसे भी वो बिल्डअप करता है, उसे भी ये बढ़ाने का काम करता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि बच्चों को साइड इफेक्ट रहित दवाइयां देने की कोशिश करें और बच्चे इसे बहुत आसानी से सेवन कर लेते हैं। इसमें किसी भी प्रकार की कोई दोहराई नहीं है, क्योंकि कई सारी ऐसी मार्केट में दवाइयां अवेलेबल आपको हो जाती हैं, बट बच्चे नहीं पीते हैं, बच्चे नहीं खाते हैं। तो इसे आप बच्चों को अपनी मर्जी से बच्चे इसे खाने की कोशिश करेंगे। जब भी आप इसकी दो टैबलेट्स आप बच्चों को देंगे तो बच्चे बड़ी आसानी से इस टैबलेट को ले लेंगे और दोबारा से आपसे मांगेंगे कि भाई हमें ये वाली मेडिसिन दीजिएगा। तो आपको भी सहूलियत होगी और आपके बच्चों को भी सहूलियत होगी। इस तरीके से आप मिट्टी को खाने की जो बच्चे को आदत है उसे दूर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए साइंटिफिक डेलिब्रेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जो बच्चे, जो पेरेंट्स इस परेशानी से जूझ रहे हैं उन सभी तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पहुंचाने की कोशिश करें। जय हिंद, नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.